नमस्ते, आप देख रहे हैं Asia News India, मैं हूं आरती। pm kisan की ग्यारहवीं किस्त पर आया बड़ा अपडेट, शुरू हुई है यह नई सुविधाएं। यदि आपने अभी तक pm kisan से जुड़ा ई के वाई सी पूरा नहीं किया है तो आपकी ग्यारहवीं किस्त रुक सकती है। यह भी खबर है कि एक मई से तीस जून के बीच सरकार की तरफ से सोशल ऑडिट कराया जा रहा है। कैसे कंप्लीट करें ई के वाई सी? पीएम किसान निधि के लाभार्थियों को ग्यारहवीं किस्त का इंतजार है। सरकार की तरफ से ग्यारहवीं किस्त जारी करने से पहले लाभार्थियों से ई के वाई सी करवाने के लिए कहा गया है। काफ़ी लोग इसे लेकर परेशान हैं। अब आपको के वाई सी कराने के लिए आधार सेवा केंद्रों पर जाने की ज़रूरत नहीं है, यानी आप घर बैठकर भी के वाई सी पूरा कर सकते हैं। बहाल हुआ ओ टी पी प्रमाणीकरण। इसके लिए आपका आधार और मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। यदि ये दोनों लिंक हैं तो आप मोबाइल या लैपटॉप से ओ टी पी के माध्यम से ई के वाई सी का प्रोसेस पूरा कर सकते हैं। आपको बता दें कि pm kisan पोर्टल पर आधारित ओ टी पी प्रमाणीकरण कुछ दिन के लिए रोक दिया गया था, जिसे अब बहाल कर दिया गया है। इकतीस मई से पहले पूरा करें ई के वाई सी। यदि आपने अभी तक pm kisan से जुड़ा ई के वाई सी पूरा नहीं किया है तो आपको ग्यारहवीं किस्त रुक सकती है। pm kisan पोर्टल पर आधार बेस्ड ई के वाई सी फिर से शुरू हो गया है। दरअसल सरकार की तरफ से ई के वाई सी नियमों को ज़रूरी किया गया है। कैसे पूरा होगा ये e K Y C? Process number one, सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप पर pm kisan की वेबसाइट खोलें। यहाँ पर दाईं तरफ ई के वाई सी का लिंक दिखेगा। प्रोसेस नंबर दो, यहाँ आधार से लिंक मोबाइल नंबर दर्ज करें और सर्च बटन पर टैप करें। अब आपके मोबाइल पर चार डिजिट का ओ टी पी आएगा, इसे दिए गए बॉक्स में टाइप करें। प्रोसेस नंबर थ्री, फिर से आधार ऑथेंटिकेशन के लिए बटन को टैप करें करने के लिए कहा जाएगा। इसे टैप करें और छः अंकों का एक और ओ टी पी आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर आएगा। इसे भरकर सबमिट पर टैप करें। प्रोसेस नंबर चार, इसके बाद आपका ई के वाई सी पूरा हो जाएगा, वरना इनवैलिड लिखा आएगा। ऐसा होने पर आप आधार सेवा केंद्र जाकर इसे ठीक करा सकते हैं। पहले से ही ई के वाई सी होने पर e K Y C is already done का मैसेज दिखेगा। ऐसे कर सकते हैं आप ई के वाई सी कंप्लीट। तीस जून तक होगा सोशल ऑडिट। यह भी खबर है कि एक मई से तीस जून के बीच सरकार की तरफ से सोशल ऑडिट कराया जा रहा है। इस ऑडिट में ग्राम सभा के जरिए पात्र और अपात्र के लोगों के बारे में जानकारी जुटाई जाएगी। इसके बाद सूची के से अपात्रों के नाम हटाए जाएंगे और पात्र लोगों के नाम जोड़े जाएंगे।
अब लोगों का इंतजार है कब आएगी ग्यारहवीं किस्त। राज्य सरकार की तरफ से पात्र किसानों का रिक्वेस्ट फॉर ट्रांसफ़र साइन कर दिया गया है। इसके बाद एफ टी ओ जनरेट किया जाएगा। इसके बाद लाभार्थियों के खाते में पैसे आने शुरू हो जाएंगे। आपको बता दें, केंद्र सरकार की इस योजना में बारह दशमलव पाँच करोड़ किसान रजिस्टर्ड हैं। बाकी की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।